नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल्स प्लूफेक्टिचिंग में आपका श्वारत है आज कहा हमारे विश्य है होमेपैथिक मेडसीन चेनोपोर्डी ग्लॉसी एफिस के शिम्टम सबसे पहले हम आपसे अनोत करेंगे कि क्लिप्याप हमारे चैनल के सेयर करें सब्सक्राइब करें चैनल का सब्सक्राइब करें हमेडिक मेडिसीन चेनोपोर्डी ग्लॉसी एफिस के शिम्टम दिवीन प्रकार लक्षनों के अधार पर चैनोपोर्डी ग्लॉसी एफिस उस्ती के उप्योग जैसे सिर्सेसमज़ित लच्षन दीरे-धीरे होने वाला सिर दर्द दीरे-धीरे दूलने से बढ़ता रहता है, जुकाम के साथ नाक के नत्रों में जलन या दर्द होना, कानों के अंदर बहुत तीज आवाजे सुनाई देना, चेरा पीला पर जाना, दात में दर्द जो कानों, कनपटियों और गार की हड़ियों में फैल जाता है, आदिसीर की रोगों चेनों में रोगी को चेनों पोड़ी, ग्लॉसी एफी सहसी देने शे लाव होता है, आमासे से समझत लक्षन, रोटी और मांस को देखकर ही भूख समाप्त हो जाना, जीब की नोख पर छाले निकलना, पेट में दर्द के साथ अजीब अजीब सी आवाजे आना, आदिसीर क के लक्षनों में चेनों पोड़ी, ग्लॉसी एफी सहस्दी का परियोग रावकाडी रहता है, मल से समझत लक्षन, मल सकत और गाठदार आना, सुवा मलत्याक के किरिया के समय बहुत तेज दर्द होना, मलदलार में जलन होना, तथा मलांतर और पिशाब की नली में दवाव पर ना, आधी लक्षनों के अधार पर रोगी को चेनों पोड़ी, ग्लॉसी एफी सहस्दी का शेवन कराना रभदायक रहता है, मूत्र, पिशाब से समझत लक्षन, लिंग के मूपर बहुत ज्यादा उत्तेजना होना, पिशाब की नली में जलन होना, पिशाब का बार बा आना टता जहाद के साथ आना, आधी मुत्र रोगों के लक्षनों में रोगी को चेनों पोड़ी ग्रॉसी एफिस होजी देने से लाप मिलता है, पीट से समंझत लक्षन, कंदे के दाएं तरफ के जोर के अंदर बहुत तेज दर्द, जो कुछ समय के बाद छाती में पहुन जाता है जैसे लक्षनों में चेनोपोर्डी ग्रॉसी एफी सौजदी का परयोग लावकाड़ी रहता है ज्वर बुखार समझ लक्षन पूर्य सरीर में कब कप्पी के साथ ठंड लगना हथेलियों में जलन होना विस्तर में शोने पर गर्म पसीना आदी बुखार के लक्षन में रोगी को चेनोपोर्डी ग्रॉसी एफिस वजदी का परयोग कराना लाव दैक रहता है तूलना चेनोपोर्डी ग्रॉसी एफिस की तूलना नेक्टरम सल्फ्यू नक्स से की जा सकती है मात्रा रोगी को चेनोपोर्डी ग्रॉसी एफिस वजदी की छट्टी से तीस्व प्रतु तोंगे दन्यावाद।